यार दोस्तो आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे लकडी के तंदूर में बनता है एक परफेक्ट पिच्चा छलिए इस छोटी मगर स्वात से भरबूर यात्रा के शुरुआत करते हैं तंदूर और पिच्चा की तैयारी पहले हम तैयार करेंगे तंदूर और पिच्चा तंदूर में लकडी को जला कर सही तापमान पर लाएंगे फिर ताजय आटे से पिच्चा का बेस तैयार करेंगे उस पर डालेंगे टमाटर सोस, चीज और आपकी पसंदीदा टॉपिंस तंदूर में पिज्जा पकाना, अब पिज्जा को तंदूर में डालते हैं बस कुछी मिनिटों में पिज्जा सुनहरे रंग का हो जाएगा और चीज पिखल कर ला जवाब दिखेगा तंदूर की आग से पिज्जा का स्वाद और भी गहराव हो जाता है पिज्जा तैयार और समापन तो दोस्तों ये रहा हमारा लकडी के तंदूर में बना हुआ पिज्जा जो पाहाई से क्रिस्पी और अंदर से नरम है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करे अगले वीडियो में फिर में लेंगे तंदूर में पिज्जा पकाना अब पिज्जा को तंदूर में डालते हैं बस कुछी मिनिटों में पिज्जा सुन है रंग का हो जाएगा और चीज पिखल कर ला जवाब तिखेगा तंदूर की आग से पिज्जा का स्वाद और भी कहरा हो जाएगा